Hello dear students, welcome to my channel Education Simplified by OCDC. This is Vinod Kumar Garg. So अगर आप नवोदय विद्यालय भर्ती परीक्षा 2022 के लिए मेस हेल्पर की पोस्ट के लिए या फिर कैटरिंग असिस्टेंट की पोस्ट के लिए प्रेपरेशन कर रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए है। इस वीडियो में आपको मिलेंगे बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जिनकी पूछे जाने की प्रोबेबिलिटी बहुत ज़्यादा है। सो, अगर आप चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो शुरू करते हैं question number one. Question number one है, which of the following factor affect the regional eating habits. मतलब अलग अलग क्षेत्रों में जो लोग हैं वो किस तरह का, किस प्रकार का खाना खाते हैं, इसको कौन से कारक जो हैं वो प्रभावित करते हैं। ऑप्शन है जियोग्राफिकल लोकेशन। जियोग्राफिकल लोकेशन मतलब लोग कहाँ पे रहते हैं, किस तरह का एरिया है वो, ठीक है। दूसरा है लैंडस्केप एंड क्लाइमेट, किस तरह का लैंडस्केप मतलब जो भूमि होती है उसकी बनतर कैसी है, और जो क्लाइमेट है, जो मौसम है वहाँ पे लॉन्ग टर्म वो कैसा रहता है। तीसरी ऑप्शन है रिलीजन, यानी कि धर्म कैसा है वहाँ पे, किस धर्म के ज़्यादा लोग हैं, ठीक है, और कल्चर किस तरह का है। तो ऑप्शन डी है यहाँ पे ऑल the above. तो जो खाना होता है, खाने की जो आदतें होती हैं, उनको ये सभी फैक्टर प्रभावित करते, तो आंसर आएगा option D, all of the above. Second question है हमारा, which of the following is harvest festival of Assam. तो आसाम स्टेट का नाम हो गया यहाँ पे, और हार्वेस्ट का मतलब होता है फसल को काटना, ठीक है, फेस्टिवल हो गया त्यौहार। तो फसल को काटने की खुशी में कौन सा त्यौहार आसाम में मनाया जाता है? ऑप्शन है, पहली ऑप्शन है अम्बुबाची, सेकंड ऑप्शन है बिहू, थर्ड ऑप्शन है माजुली, और डी ऑप्शन है टी फेस्टिवल। तो इसका जो राइट आंसर है वो आएगा option second, that is Bihu. Question number three, Makar Sankranti is the harvest festival celebrated in. Makar Sankranti एक त्यौहार का नाम है यहाँ पे, वो फसल को काटने की खुशी में मनाया जाता है, तो वो किस स्टेट का, किस राज्य का त्यौहार है मकर संक्रांति? ऑप्शन है ऑल ओवर इंडिया, दूसरी ऑप्शन है वेस्टर्न इंडिया, थर्ड ऑप्शन है southern parts of India, fourth option है पंजाब। तो इसका राइट आंसर जो है वो आएगा वेस्टर्न इंडिया, यानी कि पश्चिमी जो राज्य हैं भारत के, तो वहाँ पे मकर संक्रांति को सेलिब्रेट किया जाता है as a harvest festival. Question number four, which harvest festival is celebrated in southern parts of India. जो भारत के दक्षिणी प्रांत हैं तो वहाँ पे कौन सा त्यौहार है जो फसल को काटने की खुशी में सेलिब्रेट किया जाता है, मनाया जाता है? तो इसमें हमारे पास नंबर वन ऑप्शन है लोहड़ी, सेकंड ऑप्शन है पोंगल, थर्ड ऑप्शन है ओनम एंड फोर्थ ऑप्शन है हेम्पी उत्सव। तो इसका जो राइट आंसर है वो आएगा Pongal. Question number five, तो फाइव में है which of the following is the famous harvest festival of Punjab. Punjab में फसल को काटने की खुशी में कौन सा त्यौहार मनाया जाता है? ऑप्शन वन है लोहड़ी, सेकंड ऑप्शन है दशहरा, दशहरा, थर्ड ऑप्शन है बैसाखी एंड फोर्थ ऑप्शन है नन ऑफ दीज। तो इसका राइट आंसर आएगा बैसाखी। बैसाखी फेस्टिवल जो है वो अप्रैल में थर्टीन्थ अप्रैल को पंजाब में मनाया जाता है फसल को काटने की खुशी में। Which of the following is the staple food in Punjab. Staple food का मतलब होता है वो वाला फूड जो हम लॉन्ग टर्म के लिए, पूरे साल के लिए स्टोर करते हैं हमारे घरों में। ओके, तो उसको स्टेपल फूड बोलते हैं। इसको स्टोर्ड फूड भी हम बोल सकते हैं। ऑप्शन है वीट यानी कि कनक, जिसको गेहूं भी बोलते हैं, राइस यानी कि चावल। थर्ड ऑप्शन है both wheat and rice are equally popular. Fourth option है नन ऑफ दीज, मतलब इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही आंसर है, राइट आंसर है, वो आएगा option C, both wheat and rice जो है वो इक्वली पॉपुलर है पंजाब में एज ए स्टेपल फूड। ज़्यादा हम कनक करते हैं लेकिन, अ, राइस भी करते हैं। Option, uh, question number seven, question number seven हमारा है which oil is largely used in cooking of the food in South India. दक्षिणी भारत में भोजन को पकाने के लिए किस तेल की ज़्यादा, अ, वरतों की जाती है, ज़्यादा यूज़ किया जाता है? ऑप्शन है सनफ्लावर ऑयल यानी कि सूरजमुखी का तेल, सेकंड है ग्राउंडनट ऑयल मूंगफली का तेल, नेक्स्ट ऑप्शन है कोकोनट ऑयल नारियल का तेल, या फिर लास्ट ऑप्शन है कॉटन सीड ऑयल। तो यहाँ पे जो राइट आंसर आएगा वो आएगा option C, that is coconut oil या फिर नारियल का तेल। Question number eight, dal bafla is the dish of which of the following state. Dal bafla जो है वो किस प्रांत की, किस राज्य की डिश है? ऑप्शन है मध्य प्रदेश, राजस्थान, उत्तर प्रदेश एंड पंजाब। तो राइट आंसर आएगा मध्य प्रदेश की डिश है ये, option A. Question number nine, litti chokha is cuisine of. Option one है मध्य प्रदेश, बिहार, हिमाचल या फिर गोवा। तो राइट आंसर इसका आएगा litti chokha is the famous cuisine of Bihar state, Bihar राज्य की डिश है। अब बात करेंगे क्वेश्चन नंबर टेन की। क्वेश्चन नंबर टेन है दूध पाक, जो कि एक डिश है जिसमें राइस को कुक किया जाता है मिल्क के अंदर और इसको हॉट या फिर कोल्ड, गर्म या ठंडा करके इसको सर्व किया जाता है। ठीक है, this is the cuisine of which state. Option है आंध्र प्रदेश, कर्नाटका, गुजरात या फिर पंजाब। तो इसका राइट आंसर आएगा दूध पाक जो है that is the dish, that is the cuisine of Gujarat state. So ये थे दस बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जिनके पूछे जाने की बहुत प्रोबेबिलिटी है catering assistant as well as mess helper के एग्जाम में। तो ऐसे वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल के साथ जुड़ जाएं। अगर आप नोट्स परचेज करना चाहते हैं कंप्लीट तो nine eight seven six three seven one seven double eight पे संपर्क कर सकते हैं। Thank you, thanks for watching.